Bali. वानर राज Bali का जन्म इंद्रदेव की कृपा से हुआ था। इंद्र ने उसे एक दिव्य हार दिया था, जिसके कारण शत्रु से युद्ध करते समय शत्रु की आधी शक्ति उसके पास आ जाती थी। तारा उसकी पत्नी थी और पुत्र था अंगद। Bali कभी कोई युद्ध नहीं हारा था। रावण ने उसके बारे में सुना तो उसे युद्ध के लिए ललकारा। उस समय Bali संध्या प्रार्थना कर रहा था। Bali ने अपने स्थान से हिले डुले बिना रावण को अपनी कांख में दबा लिया और भूल गए। Bali की कांख में 6 माह तक दबे हुए रावण किसी तरह Bali के पसीने की बदबू सहन करता रहा और अंत में उसने Bali को जोर से काट लिया। Bali ने अपना हाथ ऊपर उठाया तो रावण मुक्त हो गया। एक बार दुंदुभी नाम के राक्षस ने जंगली भैंसे के रूप में Bali से युद्ध किया। Bali ने उसके दोनों सींग पकड़कर घुमाया और इतनी जोर से उछाल कर फेंका कि राक्षस ऋष्यमुख पर्वत पर मातंग ऋषि के आश्रम में जाकर गिरा और मर गया। मातंग ऋषि ने क्रोधित होकर Bali को श्राप दिया कि यदि Bali आश्रम के आसपास भी गया तो उसकी तत्काल मृत्यु हो जाएगी। माया राक्षस के पुत्र दुर्मद ने Bali पर आक्रमण किया तो Bali के एक प्रहार से दुर्मद डर गया और प्राण बचाने के लिए एक गुफा में जाकर छिप गया। Bali और Sugreev ने उसका पीछा किया। Bali ने उसे मारने के लिए गुफा में जाते हुए Sugreev से कहा कि यदि वो एक माह तक बाहर ना आए तो उसे मरा हुआ मान लिया जाए। एक माह तक Bali बाहर नहीं आया। Sugreev ने मान लिया कि Bali मारा गया है और उसने एक बड़ी चट्टान से गुफा का प्रवेश द्वार बंद कर दिया और वापस लौट गया। वानर वंश ने उसे Kishkindha का राजा बना दिया। वास्तव में Bali ने राक्षस का वध कर दिया था। Bali किसी प्रकार गुफा से बाहर आया और Sugreev को राजगद्दी पर बैठा देखकर उसे मारने के लिए दौड़ा। Sugreev प्राण बचाने के लिए ऋष्यमुख पर्वत पर पहुंच गया। यहीं राम और लक्ष्मण से उसकी भेंट हुई। Sugreev की कथा सुनकर राम ने उसकी सहायता की और Bali का वध कर दिया। प्राण त्यागने से पूर्व Bali ने पुत्र अंगद को राम को सौंप दिया।